तो चलिए शुरू करते हैं पिशली क्लास में हमारा क्या चल ला था पहला चैप्टर नंबर सिस्ट्रम में हम देख रहे थे परिमय संख्याओं के बारे में तो सभी विच्छी बताएं परिमय संख्याओं क्या होती है हाँ तो परिमय संख्याओं हमारी कैसी होती है पी वाई क्यू के बराबर नहीं होता और पी और क्यू दोनों पूरांक होते हैं मतला वो धनात्मक, रनात्मक और शुल्ने तीनों हो सकते हैं सभी को clear है थे परिमय संख्याओं के अदार हमने उस दिन देखे थे परिमय संख्याएं कौन-कौन से उधानर होते हैं सभी वच्छे एक उधानर बताएंगे PYQ टाइप के उधानर बताएं जहां पे Q आपका 0 नहीं हो और आपके P और Q दोनों क्या हो पूरांग को तो आप इसके उधानर बताएं सभी वच्छे उधे में सारे उधानर इस्कस करें थे परिमय संख्याओं के उधानर चैप करको बताएं के बताएं बचछे उधानर तीन बटा पाँच, छे बटा साथ, 89 बिल्कुल तो यहाँ पे देखो आपके उधाना रानेक शुरू हो गहा है क्या है तीन बटा पाँच, यह तो सभी कोई दिख रहा है साथ-साथ माइनस के भी होते हैं माइनस का 16 बटा पाँच आपने कहा है, बिल्कुल सही minus का 16 बटा 5 तो सभी जियान दे कि P.O. क्यों पुरांक है पुरांक में आपके negative भी आती है संख्या है positive भी आती है और शुनने भी आती है तो ये आपके यदि हम negative ले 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 तो आपका minus का 16 बटा 5 भी कैसी होगी परिमय संख्या है होंगी क्यों क्योंकि आपकी इसमें पूरांग होनी चाहिए तो माइनस का साथ बटे पांच, माइनस का 88 ओबर 77 बिल्कुश सही तो यह आपकी कैसी संख्या है, परिमय संख्या है clear हुआ, तो negative भी आपकी परिमय संख्या है होंगी और positive भी, इसके साथ सभी बच्चे बता रहे हैं कि या 6 6 आया आपका तरफ से, तो 6 भी एक परिमय संख्या है माइनस का 2 बटा 1, बिल्कुश सही, माइनस 2 बटा 1 आपका माइनस 2 क्या है, एक परिमय संख्या है तो ये ध्यान से देखिए, माइनस 2 कैसे परिमय संख्या हुई क्यों, क्योंकि हम इसे क्या लेख सकते हैं, माइनस 2 बटा 1 लेख सकते हैं एक से भाग देंगे, किसी भी संख्या को वही संख्या आ जाती है तो आपका माइनस 2 कितना आ गया, माइनस 2 बटा 1 तो यह आपकी क्या हो गई परिमय संख्या क्यों क्यों कि हमने से PYQ के form में लिख दिया और जिसमें Q नीचे की संख्या आपकी 0 नहीं है नीचे की संख्या आपकी 0 नहीं 1 है तो यह क्या हो गई परिमय संख्या तो इस तरीके से जो पूरांक होते हैं वो भी आपकी परिमय सं संख्याएं और पूरांख सभी आपके क्या होते हैं परिमैसंख्याएं क्लियर है और बच्चो उधारण दो और उधारण दें मैंने बहुत सारे उधारण दिये थे उस दिन एक पटा एक बिल्कुल एक आपका एक परिमैसंख्या है और उधारण दें बच्चो और भी तरीक कि मैंने डेल सारे उधारण दिये थे कोई नया बताओ ये तो समय ने बता दिये और भी बहुत तरीके के उधारण दिये थे बताएं ये भी सब वही हैं बस आपने संख्याएं बदल दी हैं कुछ और उधारण भी दिये थे मैंने लास दिन क्या जीरो जीरो क्या होती है आप कि आपका बटे में 0 ना हो और P or Q क्या हो पूरा अंको तो देखो Q पे शर्त है कि नीचे वाली संख्या 0 हो ना हो उपर वाली संख्या तो 0 हो सकती है अनीष पावरिया के नाम से जिस बचने जॉइन किया पटानी थी आपको संख्या और किस तरह के होते हैं यह बताने थे बड़ी से बड़ी संख्या भी आपका उधाना होगा मैं समझ गई लेकिन कोई नया उसकी वो भी तो टाइप पता हो, तो जैसे जीरो, जीरो आपकी क्या है? एक परिमे संख्या है, कैसे? कि जीरो को हम किसी से भी संख्या से भाग देंगे, तो जीरो ही आएगा, तो जीरो को दो से, तीन से, चार से, पांस से, किसी भी संख्या से भाग दो, ज तो जीरो भी आपकी एक परिमे संख्या है इसके बाद एक बच्छी ने मताया रूट 25, बिल्कुल सई तो वर्गमूल के अंदर यदी किसी संख्या का वर्ग बन रहा है، यहां पचिस क्या है पांच का वर्ग है पांच का वर्ग है पांच पंचे 25 तो यदि आपका वर्गमूल के अंदर किसी संख्या का वर्ग बन रहा है पांच का वर्ग तो वर्गमूल और अंदर का वर्ग एक दूसे को कैंसल कर देते हैं और संख्या बहार आ जाती है पांच बहार आ जाएगा तो पांच आपकी क्या है परिमे संख्या है क्यों पांच को हम क्या लिख सकते हैं पांच को पांच बटा एक लिख सकते हैं है ना तो यह आपकी क्या है आपकी परिमे संख्या है तो रूट पच्छस जैसी संख्या है भी आपकी है परिमे संख्या है होती है परिमें संख्या है होंगी सभी को समझ में आया ये तो इसी तरह रूट 25, रूट 64 रूट 9 यदि अंदर किसी संख्या का बर्ब बन रहा है तो वो परिमें संख्या होंगी यदि अंदर किसी संख्या का बर्ब नहीं बन रहा है, सिर्फ रूट 5 है तो क्या ये परिमे संख्या होगी, बताओ बच्चो, रूट 5 क्या परिमे संख्या होगी, बताओ बच्चो, अंदर किसी संख्या का बर्ग नहीं बन रहा है, तो ये परिमे संख्या नहीं होगी, नहीं होगी, क्योंकि कोई भी संख्या बाहर आ नहीं सकती, और आप कोई सोच पूरांग और रूट फाइव एक पूरांग नहीं है आपकी पूरांग नहीं है तो यह आपकी परिम्य संख्या नहीं होगी तो यह आपकी परिम्य संख्या नहीं होगी इसी तरह और उधार दे और उधार दे एक आद और बताए था मैंने किसी को याद है रूट 25 बटे में रूट 49 बिलकुल सही रूट 25 बटे में रूट 49 तो रूट 25 कितना व Martinez ऐगा पांच यह हो गया साथğan पांच बटा साथ भी आपकी क्या है परिम्य संख्या नहीं है पर इसी किसा साथ किसी ने दशंवलब का नहीं बताया उस दिन मैंने दशंवलब वाली सं परिमे संख्याई होती है जिसमें नीचे आली संख्या आपकी 0 नहीं है, 10 है, 0 नहीं है, तो यह आपके क्या हो गई, परिमे संख्या हो गई, तो हर दशमलब आली संख्या आपकी क्या होती है, परिमे संख्या होती है, क्लियर है, तो इतने सारे उधारण हमने देखे थे, सभी बच्चों समझ में आए प्राकतिक संख्याएं परिम्य संख्याएं होती है पहले बताएं प्राकतिक संख्याएं कौन सी होती है प्राकतिक संख्याएं तो यह आपकी प्राकतिक संख्याएं है किसी को कोशन नहीं समझ मängt आ तो बचिया पूछाएं question clear है आप से पूछा जा रहा है कि क्या सभी प्रागतिक संख्याएं आपकी परिमे संख्याएं होती है मैं पोल खोल दू मैं पोल खोल दिया है देखें आप पोल में answer दें बच्चा और भी भी किसी को कोई question में clear नहीं हो तो आप पूछ सकते हो सभी प्रागतिक संख्याएं के परिमें संख्याएं होती है यह जो आपको दे रखिये क्या यह परिमें संख्याएं है परिमें संख्याएं है इन्हें हम परिमें संख्याओं के रूप में लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं तो कथा न सकते होगा दियान से बच्चों आगसा देना है सभी को किसी भी बच्चे को डाउट हो तो माई कौन करके पूछ सकता है बच्चे हूँ सभी बच्चे सकांस आपोल में नहीं आप को आप को प्राकतिक संख्याओं को क्या हम परिमे संख्याओं होती है लिख सकते हैं प्राकतिक संख्याओं को परिमे संख्याओं के रुख में मैंने अभी आपको धारान में भी बताया था सभी रचे पोल में आंसर दें और अजे, तर देंगे, लिख संख्याओं को ये, देंगे, सहल के रिख राकतिक संखित और दी खांतिक संख्याओं के प्राइचा थांस लाज दस सेंग दस नो आठ साथ छे पट चर तीन दो एक तो अब इसका answer देखते हैं बच्छो आपका question था है कैอ सभी प्रागरतिक संख्या है परिमें संख्याए होती है प्रागरतिक संख्याएं आपकी कौन सी होती है एक दो तीन चार पांच तो हम इन नहीं लिख नहीं सकते हैं तो को हम दो बटा एक मैंने बताया था, तीन को तीन बटा एक, एक को एक बटा एक, चार को चार बटा एक, इस तरीके से हर संख्याए को हम क्या लिख सकते हैं, परेमें संख्याओं के रूप में लिख सकते हैं, तो ये कथन आपका क्या हुआ, सत्य है, ये कथन सत्य है, हर प संक्रियाइं वही चार तरीके की जोड, घटाव, गुड़ा, और भाग. तो ये चार संक्रियाइं सीखने हैं, जोड, घटाव, गुड़ाव और भाग. ठीक है तो पहला heading डाल लें सबी बच्चे जोड पहला योग डाल लिया बच्चो जैसे हमने भिन्नो का करा था जोड़ गटाव वैसे ही परिमेसंख्याओं का जोड़ गटाव होता है तो पहला question है आपका 7 बटे 8 और 5 बटे 3 को जोड़ना है यह मैं भिन्नो का जोड़ों गटाव जाया था मैंने खा था पहला है रिवाइस कर के यह था ज्यूरल किसे कंगते हम है डाल मैं सब्सक्राइब करें जैसे पहले LCM ले लेते हैं या नीचे की संख्याओं की आपस में गुणा कर देते हैं है ना तो साथ तियां 21 और पांच अठे 40 और बटे में आठ तिया 24 तो कितना आ गया 40 में 21 रोड़ोंगे 61 बटे 24 किया रहे है यस मैं तो आपका आंसर आ गया 61 बटे 24 सभी वच्चर ने लिखा हाँ आपकी कॉपी दिख रही है बिलकुँ सही 61 बटे 24 सभी वच्चर को तो यह आ गया आपका 61 बटे 24 इसी तरीके से एकाथ कोशन और सॉल्फ करें इसका बताएं कितना आएगा पांच बटे 4 ओ 3 बटे 8 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा बच्चों सभी वच्च अपनी कॉपी दिखाएंगे कैमरा करके 5 बटे चार और 3 बटे 8 को जोड़ेंगे तो कितना का आएगा झाल पैक कैमरा उन करें कितना है आपका इससे सॉल्फ करें 52 ओवर 32 को किसी से भाग दे सकते है भाग दे कर देखिए दो से बाकी बच्चे भी दिखाएं अपनी कॉपी अनीश की नाम से जिस बच्चे ने जोइन किया बिटा आप इतने अंधेरे में कैसे बैठे हैं आप कॉपी में अपना नहीं लिख रहे हो साथ-साथ उपर च्छत पे हैं क्या बच्चों कम से कम ऐसी जगे बैठें जहां आप अपनी कॉपी पर साथ-साथ लिख भी सकें बिलकुस है बच्चे आपके बागी बच्चे भी दिखाएं अपनी कॉपी दिखाएं कॉपी पे सॉल्फ करें बिना कॉपी पे सॉल्फ करें बच्चे नहीं आ सकता अनीश के नाम से जिस बच्चे ने जॉइन किया बटा नीचे जाएं और उजाले में कॉपी में लिख कर दिखाएं मुझे उपार अंधेरे में छत में आपको क्या दिख रहे हैं नीचे उजाले में जाएं खोला वापटी जी दूसरा सवाल बोल जो कितना आया बेटा उपर आता है 52 और नीचे आएगा 32 उपर 52 नीचे 32 नीचे 52 क्यों लिखा है हम solve करें कैसे कर रहा है 8 और 4 की गुणा करें नीचे 8 4 की 8 से गुणा करेंगे उपर प्रॉस में गुणा करें 5 की 8 से और 4 की 3 से तो 5, 8, 40 और 4, 3, 12 बटे में 4 अठे 32, तो कितना हो गया, 40 में 12 जोड़ेंगे, 52 बटा 32, पर इसे हम उसरल कर सकते हैं, 4 से भाग देकर, 4 अठे 32, 4 एकम 4, 4 तिया 12, तो कितना आ गया, 13 बटे 8, या ऐसे कर लो, 8 हलसियम ले लो, 8 हलसियम लोगे, तो यापका कितना हो जाएगा, 5 दुनी, और 3 कतीनी, तो सीधे ही आजाएगा, 13 बटे 8, बताओ बच्चा, दोनों मेथट क्लियर है, यस मैम, हाँ, बिल्कु सही, हेमन के नाम से अब जिस बच्चे ने जोइन किया, सभी बच्चों को क्लियर है, आगे चले, एक कोशन पोल में देंगे बच्चों अब आंसर हो, नेक्स कोशन, इसका आंसर सभी बच्चे पोल में दें, पहले कॉपी में सॉल्फ करके दिखाएंगे मुझे, फिर पोल में आंसर देंगे, 9 बटा 5 और 8 बटा 7 को जोड़ेंग 9 बटा 5 और 8 बटा 7 को जोड़ेंगे, पहले कॉपी में सॉल्फ करके दिखाएंगे हम, बिल्कु सही, आपका बिल्कु सही है, आप अपना आंसर पोल में दें सभी बच्चे दियान से इसे अपनी कॉपी में सॉल्फ करें, फिर पहले मुझे दिखाएंगे अपनी कॉपी, फिर इसका आंसर ओप्शन पोल में दें हम, आपका भी आंसर बिल्कु सही है, आप इसका आंसर पोल में दें बागी बच्चे दिखाएं, ध्यान से बच्चो नीचे वाला बटे का क्या है, आपका वो, बताएं, नीचे हर की हर से गुणा करनी होती है, पांच की साथ से गुणा करेंगे, कितना हैगा, पांच सते, पैतिस, उपर क्रॉस में गुणा करनी होती है, दिखाएं विच्छा कॉपी अपनी? अपनी? जल्दी यल्दी वट्राइब जल्दी वट्राइब क्या करोगे तो तिरशी गुणा नौ की साथ से करो और आठ की पाच से गुणा और जोड साई करें हम आंसा पोल में दे हम फ्येंषी में कर दो यह वी करता है हम हम आप़क को वा आपक कर रहे वहाँ कि यहाँ हां दिखाएं बच्छे copy back camera on करें हां दिख रही है हां बिल्कुँ सही answer दिखाएं बिल्कुँ सही आप भी इसका answer पोल में दें सही आप बिटा आपका answer यह दे दिया good सभी बच्छे पोल में answer दें जल्दी से अभी भी आपकी जोड में गलती हो रही है बच्छो तो चलिए देखते है answer अभी अच्छे जल्दी से पोल में दें यहां आपका क्या हो गया नौ सते 63 और आट पंजे 40 बटे में 7 पंजे 35 63 में 40 जोडेंगे कितना आजाएगा एक सो तीन एक सो तीन बटा पंजे 35 कि आपका कौन सा option हो जाएगा option C clear है बताओ बच्छो सभी को समझ में आया तो एक सो तीन बटा पंज और चार बटे 10 इसे जोड़ें तो कितना आएगा हाँ बिल्कुछ सभी बिल्कुछ सभी आपका answer देखें हाँ बिल्कुछ सही हाँ very good आपका भी answer बिल्कुछ सही है और बच्छे बताएं हाँ एक answer तो कैसे आया आपका नीचे 10 Celsius हम ले ले तो आपका थोड़ा सान हो जाएगा पांच की कितने से गुणा करनी होगी 10 लाने के लिए दो से पांच की दो से गुणा करेंगे तब ही तो 10 आएगा तो तो तीन की भी हमें किस से गुणा करनी होगी दो से, यहां आपका दस है ही, तो हम एक से गुणा करेंगे, तो चार की गुणा कितने से करनी होगी, एक से, यह आपका लासा वाला तरीका है, कि पांच और दस का लासा कितना आगया, आपका दस, पांच से भाग दिया, पांच पांच दुनी 10, 2 से भाग दिया, 2 एकम 2, तो लासा कितना आगया, आपका 10, तो हमने इसका LCM ले लिया नीचे में, LCM 10 आया, तो 10 से लाने के लिए, दोनों के हर को 10 लाने के लिए किस से गुणा करते हैं, यह देखना होता है, तो यहां 5 की 2 से गुणा करनी होती है, तब 10 आता है, 5 दूनी 10, तो 3 की 2 से गुणा कर दी, और 10 एकम 10 होता है, तो 4 की 1 से गुणा कर दी, clear है, तो यह आपका कितना हो गया, 3 दूनी 6, और यह 4 एकम 4, बटे में 10, तो 6 और 4 कितना हो गया, जोड़ेंगे, 6 और 4, 10, 10 बटे 10 कि तो यह कितना आ गया एक आगया आपका अंसर अब चाहें आप किसी भी मैथट से करें आंसर आपका एक ही आएगा क्लियर है सब्सक्राइब यह मैथट समझ में आया है LCM वाला तो आगे चलते हैं एक कोशन का आंसर बच्छो पोल में देंगे यह आपका कोशन है 13 वटा 2 और 17 वटे 8 तेरा वटा 2 और 17 वटे 8 को जोड़ेंगे तो क्या आएगा ध्यान से बच्छो इसका अंसर सभी अच्छे पोल में देंगे पहले अपनी कॉपी में सॉल्फ करके मुझे कॉपी दिखाएंगे उसके बाद पोल में आंसर देंगे कॉपी में सॉल्फ करके कॉपी दिखाएं 13 वटा 2 और 17 वटे 8 को जोड़ेंगे कितना आएगा बिल्कुल सही वेरी गुड आपकी कॉपी देख ली बिल्कुल सही है आप इसकान सा पोल में दे रहें बागी बच्छे देखाएं अपनी कॉपी यदि बात में सरल करें तो उपर और नीचे दोनों को सरल करें केवल उपर वाली संख्या को ना नीचे वाली संख्या को भी सरल करना होता है बागी बच्छे दिखाएं अपनी कॉपी बिल्कुँ सही है आप इसकान सा पोल में दे दो बच्छो ध्यान से यदि आप भाग दे रहे हो तो नीचे वाली संख्या को भी भाग दो उपर वाली संख्या को भी भाग दो गलती नहीं करें आन सा पहले अपनी कॉपी में दिखाएं मुझे 2 और 8 का LCM लोगे कितना आएगा LCM आठ 8 LCM आएगा 2 की किस से कुणा करने के 8 आएगा 4 से तो 13 की 4 से कुणा करो 17 की 1 से करें सबी बचले नहीं जल्दी से अपनी कॉपी में दिखाएं अपनी कॉपी हाँ बिल्कु सही आप भी सकान सा पोल में दे रहें बिल्कु सही कि अपनी कॉपी हाँ यह कैसे आया किसी का बेटा जोड सीधे सीधे नहीं होता है कि आपने 13 की 17 से गुणा कर दी तो 30 आ गया जोड बिल्नों का जोड है यह पूरी एक संख्या है तेरा बटा दो आप ऐसे नहीं जोड सकते कि तेरा को सतरा से जोड दिया दो को आच से नहीं तो यह आपको तेरा बटा दो को जोड़ना है सतरा बटे आठ से बागी बच्चे दिखाए अपनी कॉपी क्या करा होगा आठ हेल्सियम लिया तो तेरा की गुणा चार से करें दो चौक आठ और सतरा की गुणा एक से करें करें गुणा बताएं कितना हैगा मैं तेरा चौके बावन सतरा एकम सतरा हाँ हाँ बिल्कु सही सभी बच्चे जोड़े फिर उसके बाद आंसर बताएं क्या है आँ और पोल में आंसर दें सभी बच्चे हूं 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 बिल्कु सही सभी बाद आंसर दें अच्चे जोड़ी बताएं बताएं क्यों हूं पर पोल में आंसर दें बाद आँश्यों अभी सिर्फ आद ही बच्चों के वोट आए हैं, सबी बच्चे वोट दें बच्चों क्या कर रहे हो बटे में आट है तो उपर तो गुणा तरे चार तेरा की इसे करोगे तो 52 आएगा पंदरा 17 की एक से करोगे 17 आएगा अब जोड के बताओ कैसे तीस आगया आप लोगों का जोड उपर उपर जोड तीस कैसे आ रहा है अपनी कॉपी दिखाएं कितना आ गया मैं जो आंसर दो पोल में अभी कितने बच्चे रह गया है पोल में आंसर दें तो यह आपका क्या आगया 52 में 17 जोडेंगे 69 69 वाइल 8 ओप्शन कौनसा सही होगा ए ए ओप्शन सही आंसर है क्लियर हुआ चाहें आप तिछी गुणा क्वाले मैं तट से करना चाहो उससे कर लो नीचे बटे बटे की संख्या की गुणा कर लो 2 अठे 2 अठे 16 हो जाएगा तो 13 की 8 से गुणा कर दो 17 की 2 से आंसर उधा से भी सेम ही आएगा बस आपको क्या करना होगा भाग देना होगा 13 अठे 104 और यह आपका आजाएगा 34 तो यह आपको कितना होगे 138 बटा 16 दो से भाग दो के कितना आजाएगा दो से भाग दो के उप़ा 69 नीचे 8 आंसर दोनों तरफ से कितना है 69 बाई 8 clear है सभी उच्छे बताएगे सभी को समझ में आया yes ma'am तो option ace का सही जवाब है ठीक है आगे चलते हैं अब परिमे संख्याए मैंने आपको बताया सिफ प्लस में ही नहीं होती है माइनस में भी होती है तो यदि मैं आपसे कहूं माइनस का 3 बटा 4 और प्लस जोड़ना है 5 बटे 8 को तो बताओ कितना आएगा तो ये question आपका परिमे संख्याओं का योग है लेकिन असले में क्या है भिन्नों का घटाव यहाद है बच्चो भिन्नों का घटाव जैसे करते थे वैसी करेंगे माइनस 3 बटे 4 में 5 बटा और चोड़ें बताएं कितना आएगा मैं में 131 बटाओ अंसर है माइनस का 131 का 131 का 131 बिलकुर सही सभी बच्चे बताएं बागी बच्चे देखाएं अपनी कॉपपी माइनस का आपका अंसर सही है बागी बच्चे देखाएं झाल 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 बचो आया बाकियों का नहीं माइनस साथ बटे चार नहीं है बटे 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 चार और पांच बटे आठ को कैसे करेंगे यह आपका बिन्नों का जोड़ो घटाव में घटाव है माइनस का तीन बटे चार और प्लस का पांच बटे आठ तो यह तो पैलसियम के तरीके से कर लो या चार की आठ से गुणा कर लो चार की आठ से गुणा करोगे तो तो तीच्छी गुणा करो पहले इसकी इससे माइनस तीन की आठ से गुणा करेंगे और इधर पांच की चार से गुणा करेंगे तो बताएं कितना आजाएगा माइनस का माइनस का 1 बटा 8 बिलकुल साही माइनस का 1 बटा 8 4 अठे बटिस माइनस का 1 बटा 8 आघ आ गया clear है बताएं सभी बच्चे को समझ में आया येस मैं अब बताएं आपके गलती समझ में आया गलती कहा कर रहे थे हम इसी तरह एक और कोशन करें बच्चो येस मैं नेक्स कोशन आताएं 5 बटा 6 और प्लस माइनस का 2 बटा 3 कितना होगा दो परे मैं संख्याओं का योग है मैं तीन बटे दो नए मैं मैं एक बटा छे है हाँ, आप सही है, एक बटा छे क्या करा, तो यह आपका पांच बटा छे है प्लस और माइनस माइनस हो गया, दो बटा तीन तो क्या करेंगे, नीचे छे की तीन से कुणा कर देंगे, उपर तिच्छी कुणा करेंगे पांच की तीन से, माइनस दो की छे से तो पांस तियां पंदरा माइनस 2 छट 12 बटा 6 तिया 18 तो यह आपका कितना आ गया, 15 में से 12 घटा आया, 3, 3 बटा 18 3 बटा 18 आपका कितना हो गया, 1 बटा 6, clear है बताओ बच्चो सबी च्चे बताए समझ में आया दिखाएं copy 1 बटा 6 आएगा, आपका यह क्या आया उससे पहले दिखाएं, एक बट अच्छे से पहले क्या लिखा हुआ है, पूरा दिखाएं, पीछे से थोड़ा, के वाल आंसर नहीं, पूरा सल्यूशन दिखाएं, स्टेप्स, तीन बटा अठारा, हाँ, तीन बटा अठारा, एक बटा अच्छे हैं, बिलकुल सही, ठीक है, सभी को समझ में आया, यस मैम, ठीक है, तो एक कोशन और करते हैं, नेक्स कोशन देखें, माइनस का पंदरा वटा 14, और प्लस का ग्यारा वटा 7, इसे सॉल्फ करें, और अपनी कॉपी में दिखाएं, माइनस पंदरा वटा 14, प्लस ग्यारा वटा 7, माइनिस पंदरा विटा चौदा प्लस का ग्यारा विटा साथ मुझे अबिए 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 माइनिस पंदर विटा चौदा प्लस का ग्यारा विटा साथ कि झबिए अधिए अबिए अबिएक साथ बच्छे 49 by 98 कैसे आया 154 minus नहीं गुणा सही नहीं करिया आपने इसकी 15 की 7 से गुणा करोगे तो कितना आएगा 15 की 7 से गुणा करो गुणा गलत है यदि आप 14 की 7 से गुणा कर रहे हो माइनस 15 की 7 से गुणा करें और इधर 11 की 14 से गुणा करें 15 से 105 और 14 की 1154 तो पहले उसे 15 की 7 को लिखो फिर उसे लिखो ताकि पूरांकों में जोड़ और घटाफ में आपका बहुत अलग हो जाएगा तो पहले इधर वाली कुणा होती है उसके बाद इधर वाली कुणा होती है बताएं बच्चों कितना आया बताएं वाली करें साफ नहीं दिख रहा है, हाँ, एक बटा दो, साथ बटा चौदा का मतलब साथ से भाग दिया, तो साथ एकम साथ, साथ दो नहीं चौदा, तो कितना आएगा, एक बटा दो, सभी अचे कर नहीं, दिखाए अपनी कौपी में, दिखाए, माइनस फंदर बटा चौदा प्लस ग्यारा बटा साथ, प्लस पर चौदा, प्लस भाग प्लस ग्यारा बटा, रिज ग्यारा, तो अच्छों कर दो, हम, बटा रहरे समझ में, तो अब इसका अंसा पोल में दें, बटा पोल में दें बटा आँपो आंसार, हम, आपका कितना है, सरी, बटे में कितना आ रहा है, 14 की 7 से गुणा करी, तो 98, सिर्फ भाग दें, कितना है, माइनस का 105, प्लस का 154, कितना हुआ, 49, 49 आएगा, प्लस का 49, अब आउन में, 49 ओवर 98, तो यदि आपका कितना आ रहा है, माइनस का 105, और प्लस का 154, तो इसे जोड़ें, तो कितना आ जाएगा, प्लस का 49, बटे में 7 की 14 से गुणा कर रहा हो, तो 7 की 14 से गुणा करो, 98, 49 में 98, बिल्कुल सही, पोल में आंसा दें, बच्चे, सभी बच्चे, इस का आंसा पोल में दें, ब इस वच्चे ने लगाया, अपनी कॉपी दिखाएं, बी नहीं है, आपका आंसा बलकुल सही है, बच्चे, पोल में आंसा दें, आप भी, एक एसे आया बच्छे नहीं बटे में 14 की साथ से गुणा करो गे 90 ना डी है न भी है आप अपनी कॉपी दिखाए पहले मुझे कॉपी दिखाए तुक का नहीं यह तो LCM लगा के कर लो तो आपको इतनी गुणाएं भी नहीं करनी पड़ेगी LCM से और easy हो जाएगा LCM से बच्छो और easy हो रहा है क्या माइनस का 15 बटे 7 और 11 बटे 14 तो क्या करो 14 LCM ले लो तो माइनस 15 की 2 से गुणा करो और 11 की 1 से तो कितना आजाएगा माइनस का 30 प्लस का 11 बटे 14 प्लस का 11 बटे 7 है सौरी पूरा कोशन गलत लिखा माइनस 15 बटे 14 है और 11 बटे 7 है जो 14 LCM ले लो तो माइनस 15 की 1 से गुणा होगी और 11 की 2 से तो बताओ कितना आजाएगा माइनस 15 प्लस 22 बटा 14 माइनस से ये प्लस है तो कितना हो जाएगा प्लस का 7 22 में से 15 घटाओगे 7 बचेगा 7 बटा 14 साथ बटा 14 आपके option में नहीं है तो क्या करोगे? साथ से भाग दो साथ से भाग दे कौन सा उप्शन आएगा? आंसी पोल में आंसर दें बचो पोल में आंसर दें पोल में आंसर दें साथ पोल में आंसर दें पोल में आंसर दें बागी बच्चे भी पोल में आंसर दें कौन को नहीं गया अभी? डेडियम आंसी अभी भी पर रह गया है बच्चे जल्दी से आंसर दें तो यह आपका कितना आया? साथ से भाग दिया साथ एकम साथ साथ दुनी 14 एक बटा दो option कौन सा सही होगा? सी, clear है? तो यह था आपका जोड़ और घटाफ अब इसके बाद आप सभी homework देखें, अपनी अवंती की workbook खोलें एक पर अवंती की workbook खोलें, उसमें page number 32 पे आजाएं, page number 32 पे आपका परिमे संख्याओं का योग दे रखा है परिमे संख्याओं हाँ, page number 32 पे आपका परिमे संख्याओं का योग और घटाफ दे रखा है देखें, दिख रहा है page number 32 इस परिमे संख्याओं का योग और घटाफ यह उसके उधानन करनी है उसके बाद यह आपकी exercise है 23.1 और 23.2 ठीक है, दोनों exercise करनी है और कल भिन्नों का घटाफ भी देखकर आना और भिन्नों की गुड़ा next turn पे हम भिन्नों का परिमे संख्याओं का घटाफ और गुड़ा देखेंगे तो उसके लिए भिन्नों का पढ़के आईएगा आज की class के लिए बच्चो इतना ही था आप बताएं किसी को कोई doubt या question पूछना हो तो आप पूछ सकते हो किसी को कोई question या doubt पूछना है बच्चो झारках सकते हो झार किसी कोई नचो वाफ या वाल मतना ही दो आप है किसी को का žाज़ा Groß पहला हूआ है